जय हिंद। Abhyasonlineclass की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों लगातार प्रिपरेशन कर रहे हैं प्री बीएड प्री डीएलएड एग्जाम को लेकर के। हमारा आज का क्लास नंबर 33 है, जिसमें हम सामान्य ज्ञान का संविधान का पार्ट नंबर 2 देखने वाले हैं। दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है क्योंकि सामान्य ज्ञान का सिलेबस बहुत बड़ा है और इसको कवर करना थोड़ा सा आ, मुश्किल है। मुश्किल इसलिए है क्योंकि इसमें समय के लिए क्या होता है, ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है और जब से इसका डेट आया है तब से तैयारी कर ही रहे हैं और मुझे नहीं लगता कि ये जो है सामान्य ज्ञान का जो है पूरा सिलेबस का मैं शायद कंप्लीट कर पाया हूँ। ठीक है, तो बिल्कुल दोस्तों आप अपने खुद से बुक से ज़रूर पढ़ते रहिए ताकि आपका प्रिपरेशन पूरी तरीके से हो सके। बिल्कुल चैनल के साथ जुड़े रहिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है जरूर ऑन कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों इसमें हम देखने वाले हैं 50 महत्वपूर्ण वन लाइन फैक्ट से रिलेटेड संविधान के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो दोस्तों इसका पीडीएफ आपको किस तरीके से मिलेगा मैं वीडियो के बीच में बताने वाला हूं, तो बिल्कुल वीडियो पर बने रहिए। और वीडियो के प्लेलिस्ट में मैंने बहुत सारे वीडियो अपलोड करके रखा है। old question पेपर किस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है उसका, और प्रैक्टिस सेट भी मैंने अपलोड करके रखा है, उसको भी ज़रूर देख लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए संविधान के महत्वपूर्ण पचास प्रश्नों के इस पार्ट टू में हम चलते हैं, एक एक करके सभी प्रश्नों को देखते हैं। ठीक है, तो दोस्तों संसद के तीन सत्र कौन कौन से होते हैं आपको पता होगा, प्रश्न पूछा जा चुका है कि संसद के कितने सत्र होते हैं, तो तीन सत्र होते हैं। पहला सत्र होता है जिसको हम बजट सत्र कहते हैं दोस्तों, जिसमें पूरे साल की बजट और ब्यौरा जो है उसमें प्रस्तुत किया जाता है। ठीक है, दूसरा है दोस्तों मानसून सत्र है और तीसरा जो है दोस्तों शीतकालीन सत्र है। इस तरीके से तीन सत्र जो है संसद के सत्रों में गिना जाता है। नेक्स्ट है भारतीय संविधान में संसदनात्मक प्रणाली, एकल नागरिकता एवं विधि निर्माण प्रक्रिया किस देश से ली गई है? तो ये लिया गया है ब्रिटेन से लिया गया है, जिसे इंग्लैंड भी कहा जाता है। ठीक है, तो आप इसको याद रखिए दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। विदेशी स्रोत जो है बहुत सारे हैं। आयरलैंड से क्या लिया गया है, नीति निर्देशक तत्व लिया गया है। मौलिक अधिकार कहाँ से लिया गया है, अमेरिका से लिया गया है। आप देख सकते हैं यही पास है नेक्स्ट क्वेश्चन कि नीति निर्देशक तत्व किस देश से लिया गया है, तो कहाँ से लिया गया है दोस्तों, आयरलैंड से लिया गया है। मौलिक अधिकार किस देश से लिया गया है, तो अमेरिका से लिया गया है। भारत के संविधान में संशोधन की जो प्रक्रिया है उसे कि कहाँ से लिया गया है, तो ये लिया गया है दोस्तों दक्षिण अफ्रीका से। क्योंकि ऐसे बहुत सारे संविधान में लिखित हो गया उसके बाद प्रॉपर चले ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि समय और स्थिति के अनुसार उसमें परिवर्तन करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो ये जो नियम है उसको कहाँ से लिया गया है, दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। ठीक है, वीडियो अच्छा लग रहा है दोस्तों जरूर लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए कोई भी सवाल हो तो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों। भारतीय संविधान में आपातकाल में प्रवर्तन के दौरान राष्ट्रपति को मौलिक अधिकार संबंधी शक्तियां किस देश से ली गई है? तो ये लिया गया दोस्तों आपातकाल में राष्ट्रपति की जो मौलिक अधिकार से संबंधित शक्तियां हैं वो जर्मनी से लिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट है दोस्तों राज्यपाल पद ग्रहण करने के पूर्व किसके समकक्ष शपथ लेता है? तो भाई एक वो आ, मतलब जो राज्यपाल है वो ग्रहण करने मतलब अपना पद ग्रहण करने से पहले वो किसका शपथ लेता है? तो पहले उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश अथवा वरिष्ठ न्यायाधीश के लिए। ठीक है, नेक्स्ट है, भारतीयों को वर्ष 1947 में सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना क्या कहलाई? तो दोस्तों उस समय जो है पूरी तरीके से आ, मतलब पूरी जो शासन व्यवस्था है पूरी तरीके से भारत को सौंपा गया। तो किसके तहत सौंपा गया? तो वह था माउंटबेटन योजना, जिसके आ, उस समिति के जो प्रमुख थे वो थे माउंटबेटन, ठीक है, जो कि इंग्लैंड से आए हुए थे। नेक्स्ट है, प्रारूप समिति ने संविधान का प्रारूप तैयार कर मतलब कब संविधान सभा के अध्यक्ष का सौंपा, मतलब जो पूरी तरीके से कंप्लीट होने के पश्चात जो है दोस्तों संविधान सभा के अध्यक्ष को सौंपा पूरी तरीके से संविधान को, ठीक है, तो वो है 8 फरवरी 1948 को, ठीक है। तो देखिए इसमें जो है पूरी तरीके से देश तो आज़ाद हो गया था और उसके बाद क्या हुआ, वो बना, ठीक है। नेक्स्ट है, किस देश का संविधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 में वर्णित विधि द्वारा निर्मित प्रक्रिया का विदेशी स्रोत है? तो वह है जापान का संविधान, ठीक है। छप्पनवां संविधान संशोधन के तहत किस केंद्र शासित राज्य को राज्य का दर्जा दिया गया? तो दोस्तों छप्पनवां संविधान संशोधन करके जो गोवा था वो जो को पूरी तरीके से उपनिवेश था, है ना, किसका, पुर्तगालियों का, उसको पूरी तरीके से राज्य का दर्जा दिया गया और भारत में मिलाया गया। ये कब की बात है दोस्तों? ये 1961 की बात है, ठीक है। तो 1961 जो है प्रश्न पूछा जाता है कि गोवा जो है कब आज़ाद हुआ, तो गोवा जो है 1961 में आज़ाद हुआ। याद रखिए 1947 में टिक लगाओगे गलत हो जाएगा, आपको लगाना है 1961 में। तो 1947 में देश तो आज़ाद हो गया था, लेकिन जो गोवा है वो पुर्तगालियों के ही अधीन में था, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अनुच्छेद में लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता प्रदान की गई है? तो वह अनुच्छेद अनुच्छेद 16, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट है, बेगार पर निषेध तथा स्त्रियों के क्रय विक्रय पर रोक कौन सा मौलिक अधिकार लगाता है? तो यह दोस्तों शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है ये इस चीज़ों पर अधिकार को रोकता है, मतलब कहीं ना कहीं इसके शोषण को क्या करता है, रोकता है। और ये वो क्या है, शोषण के विरुद्ध मौलिक अधिकार जो अनुच्छेद 23 और 24 है वो इसी में पूरी तरीके से वर्णित है, शोषण के विरुद्ध अधिकार। नेक्स्ट है, किस समिति की रिपोर्ट पर मौलिक कर्तव्य को बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में शामिल किया गया है? तो दोस्तों वो समिति का नाम क्या है, स्वर्ण सिंह समिति। इंपॉर्टेंट है, मौलिक अधिकार से रिलेटेड ये समिति जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रख लीजिए, स्वर्ण सिंह समिति किससे रिलेटेड है, मौलिक कर्तव्यों से रिलेटेड है। नेक्स्ट है दोस्तों, भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत के शासन की सर्वोच्च सत्ता किसमें निहित है? तो दोस्तों वो भारत की जनता में निहित है। नेक्स्ट है, कौन शीर्ष अधिकारी अपने पद पर रहते हुए किसी कार्य के लिए न्यायालय के प्रति उत्तरदायी नहीं है? तो भाई अपने पद पर भी है लेकिन न्यायालय के प्रति उत्तरदायी नहीं है, तो वो व्यक्ति कौन है? तो वह है राष्ट्रपति, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, राजदूतों, न्यायिक प्रतिनिधियों तथा वाणिज्यिक दूतों की नियुक्ति कौन करता है? तो वो करता है राष्ट्रपति। और भी बहुत सारे जो है दोस्तों आयोग है, उनके अध्यक्षों की भी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति ही द्वारा किया जाता है, ठीक है। जैसे कैग हो गया है ना, योग लोक सेवा आयोग हो गया, ठीक है। तो इन सब का जो है पूरी तरीके से नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। नेक्स्ट है, जब तक सर्वाधिक व्यक्ति जो बतौर राष्ट्रपति निर्वाचित हुए हैं किस राज्य से संबंध है? तो दोस्तों वो आंध्र प्रदेश से संबंधित है। नेक्स्ट है, जब राष्ट्रपति द्वारा वित्तीय आपात की घोषणा की जाती है तब संसद द्वारा उनका अनुमोदन कितने दिनों के अंतर किया जाता है? तो दोस्तों वित्तीय आपात मतलब समझ रहे हैं आप, पैसे से रिलेटेड, तो संसद द्वारा उसको अनुमोदित करने में लिए कितना आ, मतलब कितना दिनों की आवश्यकता होती है, तो उसको दो माह के अंतर्गत ही देना पड़ता है। नेक्स्ट है, किस वर्ष में सॉरी किस वर्ष से पूर्व उपराष्ट्रपति की सेवावृत्ति के पश्चात पेंशन का प्रावधान नहीं था? तो सन उन्नीस सौ संतानवे के जो पूर्व था वो पेंशन का प्रावधान नहीं था, लेकिन इसके बाद जो है पूरी तरीके से पेंशन ला दिया गया, ठीक है। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट है, वीवी गिरी को राष्ट्रपति पद के निर्वाचन में भाग लेने के लिए किसे पद का त्याग देना पड़ा था? तो भाई वीवी गिरी थे वो वो राष्ट्रपति के पद के लिए निर्वाचित होना चाहते थे, है ना, तो उन्होंने चुनाव लड़ने के लिए, तो अब उसका जो क्या है एक रूल है कि वो एक कोई भी पद पर ना हो, है ना, तो कहीं ना कहीं उनका जो पद था उपराष्ट्रपति का पद, उसको उन्होंने क्या किया, त्यागा, मतलब उससे त्याग पत्र दिया और उन्होंने जो है राष्ट्रपति के लिए अपना जो है नाम भेजा, ठीक है। नेक्स्ट है, किसके निधन के पश्चात गुलजारी लाल नंदा को पहली बार प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया? तो दोस्तों पंडित जवाहरलाल नेहरू की जो निधन के पश्चात जो है गुलजारी लाल नंदा को प्रथम बार प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया, ठीक है। प्रधानमंत्री कौन होता है दोस्तों? लोकसभा में बहुमत का नेता क्या कहलाता है? प्रधानमंत्री कहलाता है। नेक्स्ट है, महान्यायवादी के पद पर नियुक्ति के लिए उस व्यक्ति को किस न्यायालय के न्यायाधीश होने की योग्यता होनी चाहिए? तो दोस्तों जो सुप्रीम कोर्ट है, उच्चतम न्यायालय, वहाँ का जो है मुख्य न्यायाधीश, मतलब वहाँ के न्यायाधीश, ठीक है, मुख्य न्यायाधीश नहीं, न्यायाधीश बनने की योग्य उसमें होना चाहिए, या तभी वो क्या बन सकता है, अटार्नी जनरल, मतलब महान्यायवादी के रूप में क्या हो सकता है, वो बन सकता है। अटार्नी जनरल के लिए अनुच्छेद जो है दोस्तों 76 के अंतर्गत जो है प्रावधान दिया गया है संविधान में। नेक्स्ट है दोस्तों, अवित्तीय अथवा साधारण विधेयकों को राज्यसभा किसने आ, कि, कितने समय तक रोक सकती है, ठीक है, ये कितने हैं, ठीक है, तो वो है दोस्तों छः माह तक रोक सकता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, दो राज्यों के संयुक्त उच्च न्यायालय स्थापित करने का अधिकार किसको प्रदान किया गया है? तो किसको किया गया है? संसद को किया गया है। नेक्स्ट है, लोकहित के मुकदमे की पुनः स्थापना में उच्चतम न्यायालय के किस न्यायाधीश ने निर्णायक भूमिका का निर्वहन किया है? तो दोस्तों किसका निर्वहन किया है? वो है न्यायमूर्ति पी एन भगवती ने, ठीक है। तो इसके लिए करेक्ट आंसर यही है, आप इसको याद रखिए, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश पर पद पर नियुक्त होने वाली प्रथम महिला कौन है? तो वह दोस्तों लीला सेठ। तो जो है उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश पद पर नियुक्त होने वाली प्रथम महिला कौन है? लीला सेठ है। नेक्स्ट है, संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा किया जाता है? तो मैंने बताया था जो यूपीएससी है, उसी तरीके से स्टेट पीएससी है, वही है दोस्तों संयुक्त लोक सेवा आयोग, ठीक है, जिसमें क्या होता है, इसके अलावा एक होता है, ठीक है, कॉमन पीसीएस। तो इस तरीके से दोस्तों इन सभी के जो अध्यक्ष होते हैं और इनके सदस्य होते हैं उनकी जो नियुक्ति है दोस्तों राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, किस आयोग का सचिव राष्ट्रीय विकास परिषद के सचिव के रूप में कार्य करता है? तो वह है योजना आयोग का, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, कौन सा आयोग केंद्र और राज्य के मध्य करों के वितरण से सिद्धांतों का निर्धारण करता है? तो कौन सा वो विभाग है दोस्तों? तो वह है वित्त आयोग, ठीक है, वित्त आयोग। तो अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं किया गया है और जबकि वह एक क्या है, राज्य की राजकीय भाषा है, ठीक है। जैसे मैं बात करूं बहुत सारे राज्य हैं जिनका राज्य की भाषा है तो वो है अंग्रेजी, ठीक है, तो अंग्रेजी भी अभी अभी आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है, ठीक है। आपको पता होगा दोस्तों नागालैंड, वहाँ की जो पूरी तरीके से राजकीय भाषा, पूरी तरीके से जो भी भाषा है वहाँ की इम्पोर्टेंट और इम्पोर्टेंट क्या है, अंग्रेजी है, ठीक है। वहाँ पास बोलने वाले व्यक्ति भी क्या है, सबसे ज़्यादा अंग्रेजी ही में ही बात करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, किसने कहा राज्यपाल सोने के पिंजड़ा में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य है? तो दोस्तों ये सरोजिनी नायडू के द्वारा जो है किया गया है। मतलब कहीं ना कहीं राज्यपाल जो है मुखिया तो होता है, लेकिन एक सोने की पिंजरा में क्या है, वो एक कैद है, लेकिन उसको कुछ डिसीजन लेने का अधिकार नहीं है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों वो राज्यपाल जो है मुख्यमंत्री के ही ऊपर क्या करता है, डिपेंड रहता है, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों ये जो है पूरी तरीके से सोने के पिंजड़े में निवास करने वाली एक चिड़िया के समतुल्य ही माना गया है, ठीक है। मेन जो है पावर की बात है दोस्तों इसमें। नेक्स्ट है, किसकी अनुमति के बिना राज्य की विधानसभा में कोई धन विधेयक पेश नहीं हो सकता, ठीक है। तो राज्य की बात कही जा, कही जा रही है और राज्य में दोस्तों पूरी तरीके से विधानसभा, विधान परिषद होता है, तो विधानसभा में धन विधेयक जो है प्रस्तुत किया जाता है तो वो किसकी अनुमति के बिना नहीं हो सकता, तो वह राज्यपाल की अनुमति के बिना नहीं हो सकता। जब राज्यपाल अनुमति देगा तभी वो क्या होता है, पेश किया जाता है विधानसभा में। नेक्स्ट है, उच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन है? तो दोस्तों अन्ना चंडी जो है सबसे पहली जो है उच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश बनी है। नेक्स्ट है, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है, सर्वोच्च न्यायालय में पहली महिला न्यायाधीश कौन बनी थी? तो दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय में पहली महिला न्यायाधीश बनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट आईएमपी है, इसको लिख लीजिए, याद कर लीजिए, ठीक है। तो सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन बनी? तो वह है फातिमा बीबी, जो कि है यूपी की, और यहीं से ये इन्होंने बना है। नेक्स्ट है, कौन से न्यायाधीश सर्वाधिक अवधि तक रहे हैं? तो दोस्तों वो है why we Chandrachud, ठीक है। तो ये काफ़ी लंबे समय तक इन्होंने अपने का शासन मतलब अपने पद पर रहते हुए बहुत सारे न्याय इन्होंने किया है। नेक्स्ट है, सर्वोच्च न्यायालय के सबसे पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो दोस्तों हीरालाल जे कनिया, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो जे कनिया के नाम से भी इसमें ऑप्शन देखने को मिलता है। पूरा नाम है दोस्तों हीरालाल जे कनिया, ठीक है। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष जो है किसे नियुक्त किया गया था? तो पिछले वीडियो में मैंने इसको बताया था कि अस्थायी के तौर पर डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को नियुक्त किया गया था। इसमें ये डिसाइड किया गया था, इसमें जो मीटिंग हुआ था उसमें कि जो स्थायी रूप से अध्यक्ष कौन बनेगा, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी रूप से इसमें अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए थे। नेक्स्ट है, प्रारूप समिति जो संविधान का बहुत ही महत्वपूर्ण समिति है उसके अध्यक्ष किसे बनाया गया था? तो दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को है इसकी अध्यक्षता दी गई थी। नेक्स्ट है, भारत का संविधान भारत के किस रूप में वर्णित करता है? तो भारत का संविधान भारत को किस रूप में वर्णित करता है कि भारत एक क्या है, संघों के रूप में होगा, ठीक है। अब देखिए एक संघ है उसको आप समझना होगा कि जैसे एक भारत देश है, ठीक है, भारत देश है तो भारत देश है दोस्तों, यहाँ पास क्या है, एक संघ का देश है, मतलब छोटे-छोटे राज्यों में तो ये बटा हुआ है, ठीक है, छोटे-छोटे राज्यों में यहाँ पास बटा हुआ है, लेकिन संघ का अर्थ ये होता है दोस्तों, यहाँ पास कोई भी राज्य खुद से अपना कोई देश नहीं बना सकता और ना ही ये कह सकता है कि मुझे इस भारत देश से अलग होना है, ठीक है। जैसे ये अगर मैं कॉर्नर में बात करूँ गोवा की, तो गोवा ये नहीं बोल सकता दोस्तों कि मैं मुझे भारत देश से अलग चाहिए, मुझे हिस्सा अपना चाहिए, मुझे अपना यह हिस्सा दे करके मुझे अब अपना अलग देश घोषित करने दो। तो ऐसा इसमें जो है दोस्तों यही जो है इसको बांध करके रखता है पूरे देश को एक, मतलब सभी राज्यों को एक देश के रूप में बांध करके रखता है। मेन ये जो है यही संघ है, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अनुसार राजनीतिक शक्ति का आधार क्या है? तो वह जनता, भारत की जनता जो है पूरी तरीके से राजनीतिक शक्ति का आधार है। नेक्स्ट है, भारत का संविधान भारत के किस प्रकार की सरकार की व्यवस्था करता है? तो भारत का संविधान जो है भारत के लिए किस प्रकार की सरकार की व्यवस्था करता है? तो वह है संसदीय व्यवस्था, ठीक है। अब संसद के अंतर्गत कौन-कौन आते हैं, मैंने बताया था स्टार्टिंग में पिछले वीडियो में, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। नेक्स्ट है, भारतीय गणराज्य का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? तो संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है दोस्तों, वो कौन होता है, आपका राष्ट्रपति होता है। और राजनैतिक कौन होता है, आपका प्रधानमंत्री होता है। उसी तरीके से अगर मैं राज्य की बात करूं तो जो है दोस्तों आपका राजनैतिक कौन होता है, मुख्यमंत्री होता है। और प्रशासनिक कौन होता है, राज्यपाल होता है। नेक्स्ट है, संविधान में वर्णित मौलिक अधिकारों की रक्षा कौन करता है? तो कौन करता है, सर्वोच्च न्यायालय करता है, ठीक है। अनुच्छेद बत्तीस के बारे में आपने पढ़ा होगा, इंपॉर्टेंट है। मरुभूमि विकास कार्यक्रम जो है ये कब प्रारंभ हुआ, किस वर्ष प्रारंभ हुआ? तो उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर में चालू हुआ।
जवाहर रोजगार योजना किस वर्ष जो है शुरू की गई है? तो ये है उन्नीस सौ नवासी में ये स्टार्ट किया गया है। अगला है भारतीय राष्ट्रीय सॉरी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी कार्यक्रम कब शुरू हुआ? तो जिसको हम लोग मनरेगा के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो यह है दोस्तों 2006 में शुरू हुआ। तो अब देखते हैं संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? तो, तो ये जो संविधान की आत्मा जो है प्रस्तावना को कहा जाता है। नेक्स्ट है भारतीय संविधान की संशोधनात्मक प्रणाली एकल नागरिकता एवं निर्माण विधि किस देश से ली गई है? तो मैंने थोड़ी देर पहले स्टार्टिंग में इस वीडियो क्वेश्चन में बताया हुआ था, तो ब्रिटेन से लिया गया है, ठीक है। तो कैसा लगा दोस्तों वीडियो? वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक कर दीजिए। अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया अपने फ्रेंड सर्कल में, व्हाट्सअप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में, इंस्टाग्राम में, तो ज़रूर इसको ज़रूर शेयर कीजिए। और जो चीज़ समझ नहीं आ रहा दोस्तों, नीचे कमेंट बॉक्स खाली है, कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिए। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, इस तरीके का रेड बटन आपको देखने को मिल रहा है, उसको चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर नोटिफिकेशन बेल आएगा, उसको भी ज़रूर क्लिक कर दीजिए ऑल पर, ताकि जो है आप हमेशा मुझसे जुड़े रहेंगे। मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आपके लिए हमेशा मिलता रहेगा समय पर, ठीक है। और इसका जो है दोस्तों आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो मेरे टेलीग्राम चैनल Abhyas online class में ज्वाइन हो जाइए, इसका मैं पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहां पर से आप इसको आसानी से डाउनलोड कर सकोगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में। और साथ ही साथ प्लेलिस्ट में दोस्तों आप देख लीजिए, आपके लिए बहुत सारे वीडियो मैंने अपलोड करके पहले से ही रखा है, देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, वहाँ से प्रश्न फंसने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। Take care, all the best, जय हिंद।